Hello traders and welcome to the studio members. आज के इस वीडियो में हम लोग तीन टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट, फ्राइडे का जो हमारा ट्रेड था रेन इंडस्ट्री को हमने इसे कैसे किया था, इसकी ओवरऑल एनालिसिस क्या थी, डेली टाइम फ्रेम की एंड लोअर टाइम फ्रेम की कितना क्या प्रॉफिट हुआ, क्वांटिटीज़ कितनी थी। इसके बाद में जो मेन पॉइंट रहने वाला है आज का, हम लोग स्विंग ट्रेड करने के लिए STOCKS को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, स्कैनर को कैसे बनाएंगे, और वही सेम स्कैनर हम आपको शेयर करेंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, सो आप वहाँ से अपने STOCKS निकाल सकते हो। वीडियो ज़रूर से ज़रूर काफ़ी हेल्प आपकी करेगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। देखिए यहाँ पर जैसे हमने कुछ एक रेंज ड्रॉ कर दी है। अब इस रेंज को आप देखोगे तो बेसिकली ये लोअर टाइम फ्रेम के कुछ रेजिस्टेंस पॉइंट है। प्राइस लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसी रेजिस्टेंस के नीचे इसने क्लोजिंग दे दी थी। ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट रहा इसको डिलीट कर देते हैं। हायर टाइम फ्रेम पर हम लोग शिफ्ट करेंगे एंड जो बेसिक जो सबसे इंपॉर्टेंट रीडिंग्स है वो डेली टाइम फ्रेम की होगी। जैसे कि देखिए कल की वॉल्यूम्स भी आप देखोगे तो ग्रीन वॉल्यूम फॉर्म हुई थी और उसके पहले एक रेड कैंडल फॉर्म हुई थी। ये मेरी प्रॉपर पीछे की कुछ रीडिंग्स हैं, हम इनको डिलीट कर देते हैं। अब देखिए ये जो बड़ी बड़ी कैंडल्स बनी है, इस वक्त रेन इंडस्ट्रीज़ के अंदर एक मूव चल रहा है। हमारी मास्टर कैंडल निकल के आती है 20 जनवरी की कैंडल। ये मेरी मास्टर कैंडल है, इसको याद रखिएगा। इसके बाद में ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी की कैंडल का हाई हमारा बना था ट्रेड एग्जीक्यूशन का point, which is point of action. कैसे हम लोग 24 की कैंडल तक पहुँचे और क्यों हमने 20 की कैंडल को एक मास्टर कैंडल बोला है, इंपॉर्टेंट कैंडल बोला है। अभी इसके ऊपर भी हम लोग चलेंगे। देखिए बेसिकली होता क्या है कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है ना, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए एक सही जगह का यूज़ करो, उस सही जगह को फाइंड करो। इसमें बहुत सारी आपको मुश्किलें जितनी भी होंगी इसी में फेस होंगी, यही ख़त्म हो जाएंगी। आप देखो कि डेली टाइम फ्रेम पर अगर हमारी रीडिंग सही है तो वहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के प्राइस एक्शंस आपको इतने सटीक दिखते हैं कि फिर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने में कुछ प्रॉब्लम होगी नहीं। अब देखिए कि हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए प्रॉपर एक जगह मिल गई, आप यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करो। हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन करेंगे, यहाँ से ट्रेड बुक में देखने की कोशिश करेंगे कितनी क्वांटिटीज़ रही थी एंड टाइम वगैरह, टाइम देख लेते हैं यहाँ पर कैसा क्या था, क्योंकि टाइम बेसिकली हम दिखाते नहीं कि हमने कितने बजे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, टाइम क्या था एग्जैक्ट। पोजिशन बुक में हम लोग जाएंगे और ज़्यादा प्रॉफिट की हमें उम्मीद थी कि बारह तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा, बट नहीं, मार्केट ने यहीं पर अपनी क्लोजिंग दी थी। नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड का प्रॉफिट। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। Nine thousand four hundred twelve rupees and ninety पैसे का प्रॉफिट है। ब्रोकरेज जाएगी करीब तीन साढ़े तीन सौ रुपये की ब्रोकरेज जाएगी, तो नौ हज़ार के आसपास का कुछ का मैसेज आया था, नौ हज़ार के कुछ का प्रॉफिट था अपना कल का। स्विंग ट्रेडिंग के लिए stock selection का तरीका दूसरा होगा, लेकिन रीडिंग्स हम लोग बेसिकली ऐसे ही करेंगे। ऑर्डर बुक में चलेंगे ना, करीब एक हज़ार छः सौ वन डबल ट्रिपल सिक्स क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड हमने किया था। ग्यारह बजे के अराउंड हमें कंफर्मेशन मिली थी। कंफर्मेशन हालांकि उससे पहले ही मिली थी, लेकिन एग्जीक्यूशन ग्यारह बजे के ग्यारह बजकर दो मिनट के आसपास हमें हमारा जो ट्रेड था, ऑर्डर्स लगे थे ग्यारह बजकर दो मिनट पर लगे थे।
एक सौ सत्तर रुपये पचपन पैसे पर हमें अपनी एंट्री लेनी थी, लेकिन कुछ पंद्रह बीस पैसे का बफर हमें मिला था। इक्वलाइज करने के बाद में ओवरऑल जो हमारा एग्जीक्यूशन का प्राइस आया था, ट्रिगर प्राइस और एग्जीक्यूशन प्राइस के बीच का जो फ़र्क था वो फिफ्टीन पैसे के आसपास का था। स्टॉप लॉस हमने लगाया था एक रुपये अस्सी पैसे का, शायद मे बी एक रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस था। एक सौ छियासठ रुपये सेवेंटी फाइव पैसे पर अपनी स्टॉप लॉस लगा हुआ था। प्रॉफिट के लिए हमने वेट किया था कि ब्रोकर हमें जो प्राइस देगा तीन बजकर तेरह मिनट पर हम उतने पर बाहर निकलेंगे, तो करीब one seventy six rupees and thirty five पैसे पर हम यहाँ से बाहर हो गए थे और एक अच्छा खासा ट्रेड था, कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई नहीं। असल में मुश्किल, एक मुश्किल ट्रेड और एक आसान ट्रेड एग्जीक्यूट कर देने के बाद में बहुत ज़्यादा उसके एनालिसिस या ओवर एनालिसिस नहीं करनी है। अगर मन है ट्रेड करो, मन नहीं है तो मत करो। एग्जीक्यूट कर देने के बाद में ट्रेड रुके रहें या निकल जाएं, थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है निकल जाएं, या ऐसा ना हो कि लॉस में अगर आप चलो तो फिर लॉस बहुत बहुत बड़ा लॉस हो जाए, इससे पहले ये सब कुछ नहीं। एक बार ट्रेड एग्जीक्यूट कर देना, मन नहीं है तो फिर मत करो, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा तो मत करो, लेकिन अगर ट्रेड कर दो ना तो फिर वहाँ से बाहर नहीं निकलो, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट। कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे अपनी रीडिंग्स को और बहुत आराम से देखना। सिंपली या तो ये कर सकते हो कि अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग का वीडियो देखना तो इसको फटाक से स्किप कर दो। वीडियो देखना तो बहुत इसको कॉन्सेंट्रेट होकर के कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है मेरी कुछ बातें यूजलेस लगें, लेकिन ये यूजलेस उन्हीं को लगेंगी जिन्हें कि समझ नहीं है प्राइस एक्शंस की या फिर वॉल्यूम्स की, क्योंकि हम लोग किसी तरह का कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं कर रहे हैं कि यहाँ पर रेड कलर की लाइट जली, उधर उसने क्रॉस ओवर कर दिया तो यहाँ पर ई एम ए क्रॉस हो गया, कोई इंडिकेटर बन गया, हम लोगों ने सी पी आर लगा लिया, जिस भी तरह के इंडिकेटर्स आप जो भी यूज़ करते हो, बॉलिंजर बैंड हो गया, आर एस आई हो गया। तो ये काइंड ऑफ शॉर्टकट नहीं जो कि मार्केट में आप, आप क्या अक्सर लोग शॉर्टकट जिस तरह का फाइंड करते हैं, दिस इज़ नॉट शॉर्टकट. यहाँ पर बहुत फोकस लगता है, थोड़ी सी मेहनत लगती है, क्योंकि हम लोग प्राइस को रीड करते हैं। एक प्राइस एक्शन ट्रेडर की ये खासियत होती है, वो जिस तरह की रीडिंग्स करते हैं ना, ये बहुत हद तक पॉसिबिलिटीज़ होती हैं कि इंडिकेटर्स बाद में वो चीज़ इंडिकेट करते हैं, बट एक प्राइस एक्शन ट्रेडर जो कि वॉल्यूम्स को यूज़ करके काम करना चाहता है तो वो उस चीज़ को मे भी चांस है अगर उसका अभ्यास रहा। हम ये भी नहीं कह रहे कि बहुत आसान है, लेकिन हाँ अगर अभ्यास रहा तो इंडिकेटर्स इंडिकेट करने से पहले ही वो समझ आता है कि क्या करना चाहिए। कई बार वो फेल होता है, लेकिन मैक्सिमम ऑफ द टाइम वो अपने एनालिसिस को एक सही दिशा में ही लेकर के जाता है। मॉरल ऑफ द स्टोरी, बहुत फोकस होकर के देखने की चीज़ है। कभी-कभी आपको ऐसा भी लगेगा कि क्या बोरिंग चीज़ है, लेकिन आखिरी में आप सारी मार्केट घूम के आओगे, आखिरी में आपको आना यहीं पर पड़ेगा। जब तक आपका चार्ट क्लीन नहीं है, आप यही समझ के चलना कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं मिस्टेक्स होने के। तो जितना हो सके उन मिस्टेक्स को कम करो, जितना हो सके मिस्टेक्स को कम, चांसेस कम रखो कि मिस्टेक्स ना हो। मार्केट के ऊपर है। अब मान लीजिए हमने बाई कर लिया, ज़रूरी थोड़ी ना कि हमारे बाई करने के बाद में प्राइस ऊपर ही चला जाए। लास्ट टू लास्ट वीक में करीब दो, एक या दो स्टॉप लॉस दिए थे, दो दिन तो ट्रेड ही नहीं मिला था, सिर्फ दो दिन हमें ट्रेड मिले थे, एक एसएल गया था और एक दिन हमें ट्रेड मिला ही नहीं था। तो ऐसा भी होता है, ज़रूरी नहीं कि हम बाई करें स्टॉक ऊपर ही जाए, एसएल भी ले लेता है। कई बार होता है वो साइड भी हो जाएगा, कई बार होगा हमारे डायरेक्शन के अपोजिट चला जाएगा।
लेकिन एक प्रॉपर एनालिसिस होनी चाहिए कि जिसे हम रोज़ मार्केट में एक ही सिस्टम के अकॉर्डिंग काम करें। आई होप कि समझ रहे होगे जो चीज़ें हम क्लियर करना है। अगर कोई भी क्वेश्चन रहता है इनसे लेकर के या मन में कुछ डाउट उठता है तो उसको कमेंट कर दो, उसका रिप्लाई हम देंगे। अब देखिए, हम भी हमने कहा कि इसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला तो हम इसे प्राइस के अकॉर्डिंग समझते हैं, इसे क्यों बाई ही क्यों, सेल क्यों नहीं। एक चीज़ याद रखो, ये भी साइकोलॉजिकल गेम होता है। अगर आपको किसी स्टॉक को बाई करना है तो सोचो, ऐसा सोचो कि उसे गिरना चाहिए। बहुत छोटी सी बात है लेकिन एनालिसिस में बड़ा फ़र्क पैदा कर देती है। आप सोचो कि रेन इंडस्ट्रीज को बाई होना चाहिए, हमें बाई करना है, लेकिन देखो ऐसे कि उस स्टॉक को नीचे की तरफ गिरना है। इसके बाद में एक दूसरी चीज़ और ऐड करो इसके अंदर। मान लीजिए अब हम इसको देख रहे हैं नीचे गिरने के लिए, रेन इंडस्ट्रीज को नीचे गिरना चाहिए, हम चाहते हैं बाई करना, लेकिन हम देख रहे हैं अपोजिट साइड में कि इसे नीचे गिरना चाहिए। अब ये देखो कि नीचे गिरने के लिए एक स्टॉक को क्या करना होगा, उससे अपने सपोर्ट्स ब्रेक करने होंगे। सिंपल सी चीज़ है ना, किसी भी स्टॉक को अगर डाउन साइड की तरफ मूव दिखाना है तो क्या करेगा, वो सपोर्ट फॉर्म करेगा। सपोर्ट फॉर्म करने के बाद उन सपोर्ट्स को वो ब्रेक कर देगा विद वॉल्यूम, या फिर हो सकता है 915 की कैंडल को नीचे की तरफ ब्रेक करके मार्केट फिर से ऊपर की तरफ जाए और ये जो सबसे पहला स्विंग लगा है इस स्विंग को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दे, ऐसा भी हो सकता है। कुल मिलाकर के प्राइस अपने सपोर्ट्स को या फिर प्रीवियस डेज के लास्ट सपोर्ट को या प्रीवियस डे की इंपॉर्टेंट कैंडल को वो डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर सकता है, या फिर प्रीवियस डे के हाई के ऊपर मार्केट एक ब्रेकआउट दिखा करके वापस से प्रीवियस डे की रेंज के अंदर में आ जाए और ब्रेकआउट कर दे। प्राइस को अगर डाउन साइड की तरफ गिरना है तो वो रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करके अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करेगा। अगर एक स्टॉक को नीचे गिरना है तो, और अगर वो ऐसा नहीं कर रहा है, क्योंकि हम ढूंढ यही रहे हैं, प्राइस को सपोर्ट ही तोड़ना चाहिए, और अगर उसने सपोर्ट नहीं तोड़ा, उसने अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट करके अपने रेजिस्टेंस को, अपने स्विंग्स को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दिया, तो इसका मतलब कि प्राइस में चांसेस आर वेरी लो कि प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ जाएगा, उसे हो ना हो ऊपर की तरफ ही निकलना है। अब देखिए इसी चीज़ को हम लोग आगे की तरफ अब इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं। यहाँ पर देखिए प्राइस ने अपने प्रीवियस कुछ एक रेजिस्टेंस को बहुत बुरी तरह से अपसाइड की तरफ ब्रेक किया है। ये स्विंग्स थे, हमने इस कैंडल को क्यों मार्क किया है, क्योंकि यहाँ से एक लगा था इनका प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ गिरा ना, हाई से लो, ये एक हाई लगा, ये हाई लगा देने के बाद में प्राइस आपका सीधे नीचे की तरफ, मतलब कि इस स्विंग के बाद में प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिर गया, यानी कि यहाँ पर इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है, यहाँ से सेलर्स मिले, सेलर्स ने सीधे प्राइस का एक लो ये वाला फॉर्म कर दिया। तो हाई लगा देने के बाद में आप देखोगे सिक्स्थ ऑफ नवंबर की कैंडल का जो हाई था हमारा 156.85, 156.85 का हाई लगा देने के बाद में प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ गिर गया और यहीं पर उसके रिजल्ट्स आए थे, जबकि लॉस वगैरह में थे। अब प्राइस ने क्या कर दिया ना, सीधे गैप डाउन कर दिया, नीचे की तरफ गिर गया, यानी कि यहाँ से उसको रेजिस्टेंस मिले, सेलर्स मिले, सेलर्स ने प्राइस को नीचे की तरफ गिरा दिया। अब ये एरिया बन गया मेरा एक रेजिस्टेंस का पॉइंट। अब प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना है तो इस हर्डल के ऊपर इसे ऊपर की तरफ ब्रेक करना पड़ेगा। और तब से देखिए प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ ही ट्रेड कर रहा है ना, कितनी सारी कैंडल्स बनी है, कितनी सारी कैंडल। और ये हमारा मास्टर रेजिस्टेंस एरिया है। अगर ये वाला ब्रेक हो जाता है ना तो मूव अच्छा मिलेगा। हमने यहाँ पर अभी क्या देखा कि एक ऐसा हाई आइडेंटिफाई किया जिसके थ्रू प्राइस नीचे की तरफ आया था। अब हमने वही लो लगा लिया। मेरे लिए ये रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट हो गया, ये सपोर्ट इंपॉर्टेंट हो गया। अब देखो कि प्राइस इस बीच में कर क्या रहा है, इस रेंज के अंदर ही घूम रहा है ना। हमने नहीं ट्रेड किया इसको, हम वॉच करें इसको, कई दिन से हम वॉच कर रहे हैं। प्राइस में जैसे ही ये वाला ब्रेकआउट हुआ, ये तो मूव तो बहुत बड़ा था, अब हम इसको ट्रेड थोड़ी ना कर पाएंगे। मार्केट चल गए, हम बोलते कि नहीं हम इसको ट्रेड कर सकते थे, यहाँ से ट्रेड कर लेते, वहाँ से नहीं कर सकते, नहीं कर सकते ना। स्टॉक खुलते ऊपर की तरफ भाग गया, हम नहीं कर सकते ट्रेड, चाहते हुए भी नहीं कर सकते, वो पकड़ में नहीं आएगा। हमें चाहिए कि प्राइस हमें थोड़ा सा रुका हुआ दिखाई पड़े। जैसे देखिए इसने ब्रेकआउट दिया ना ऊपर की तरफ, वैसे प्राइस फिर हमारा लो वॉल्यूम के साथ में प्रीवियस डे की रेंज के अंदर आ गया। अब हमें चाहिए था कि प्राइस हमारा इस वाली कैंडल के हाई पर थोड़ा सा सस्टेन हो जाए, लेकिन जब आप देखोगे ना ट्वेंटी फोर्थ जनवरी की कैंडल को ट्रेड हम अपनी टेक्निक्स के अकॉर्डिंग नहीं कर सकते थे, तो यहाँ पर तो एक बड़ा मूव आ गया। दूसरा, ये चांसेस बहुत कम थे कि हम इसको ट्रेड करते, हमें एक प्रॉपर पॉइंट ऑफ एक्शन चाहिए था। हाई टू हाई मार्किंग की सिस्टम के अकॉर्डिंग हमें ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी की कैंडल का हाई सबसे अच्छा एरिया लगा जहां से हम लोग ट्रेड कर सकते थे, एंड ये बन जाती है हमारी मास्टर कैंडल। प्रीवियस स्विंग सबसे बड़ा स्विंग पॉइंट बन रहा था। आप देखिएगा ये वाला जो पॉइंट है ना, ये भी इसके लिए एक रेजिस्टेंस का एरिया है, क्योंकि यहीं से तो मार्केट फिर नीचे की तरफ आई थी ना, जैसे कि यहाँ से नीचे की तरफ गिरी वैसे यहाँ से नीचे की तरफ ही आई। अब देखिए जैसे ये इंपॉर्टेंट था वैसे ही ये वाला भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे कि जिस दिन ये रेड कैंडल फॉर्म हुई है इसने एग्जैक्ट यहीं पर हाई लगा और यहाँ से नीचे की तरफ आ गई। अब लास्ट में आप देखोगे हमने इतनी बक बक करने के बाद में सिर्फ ये तीन चार लाइंस पुट की हैं, लेकिन ये लाइन सिर्फ ऐसी नहीं कि हमने कहीं से भी उठा करके डाल दी है लाइन। कुछ इंपॉर्टेंट कैंडल्स को फाइंड किया, उन इंपॉर्टेंट कैंडल्स के हाइज एंड लोज को मार्क कर लिया। अब हमें ये समझ में आ गया जितना भी वाइट एरिया आप देख रहे हो ये नॉन ट्रेडेबल जोन है, हमें यहाँ से ट्रेड नहीं करना, हमें ट्रेड्स फाइंड करने इन ब्लैक वाली लाइंस के पास से। आपका रेजिस्टेंस कौन सा है, ये वाला रेजिस्टेंस पॉइंट है। अगर ये ब्रेक कर दिया इसने इंट्राडे में ना तो बहुत प्यारा मूव मिलेगा, बहुत अच्छा मूव मिलेगा। और इसके बाद में हमें चाहिए ट्वेंटी फोर जनवरी की कैंडल का हाई। अब समझ में आ गया कि प्राइस को डाउन साइड की तरफ अगर जाना था तो फिर ये नीचे की तरफ गिर जाता है, क्योंकि यहाँ से देखिए इसने एक रेजिस्टेंस ब्रेक किया, इसके ऊपर प्राइस हमारा सस्टेन हो गया। अगर गलती से प्राइस ब्रेक हुआ है, अगर गलती से ब्रेक हुआ है तो वापस से प्राइस हमारा इस वाली रेंज के अंदर आ जाओ, वरना इस ग्रीन वाली कैंडल के बाहर नहीं जाना चाहिए इसको। सिंपल सी चीज़ है ना, अगर नीचे की तरफ मार्केट को जाना है तो प्राइस हमारे सपोर्ट को ब्रेक कर दे, या फिर जो ट्वेंटी जनवरी की कैंडल है प्राइस इस रेंज के अंदर आ जाए। तो देखिए क्या हुआ, ये ग्रीन वाली कैंडल फॉर्म हो गई, प्राइस ने एक ब्लैक कैंडल बनाई, अब अगर इसको नीचे की तरफ जाना तो यहाँ से चला जाए, अदरवाइज फिर यहाँ से नीचे की तरफ आ जाए। इसे अप साइड की तरफ क्लोज नहीं करना चाहिए, इसने क्लोजिंग अप साइड की तरफ दे दी। एक बुलिश मूव मिला, मतलब कि सेल नहीं करना है, सिर्फ बाई करना है। प्राइस एनालिसिस के अकॉर्डिंग और वॉल्यूम ब्रेकआउट्स के अकॉर्डिंग हमें सिर्फ बाई करना है। तो डेली टाइम फ्रेम से हमें हमारा ट्रेंड आइडेंटिफाई हुआ, हमें हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस मिल गए, हमारे लेवल्स मिल गए, कहाँ से हमें काम करना है। अब लोअर टाइम फ्रेम पर जाओ, अपने एंट्रीज एंड स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशंस लेकर के आप ट्रेड कर दो। बहुत कम चांसेस है कि फिर प्राइस आपका आपके अगेंस्ट चला जाए, और अगर जाएगा तो फिर मेरा स्टॉप लॉस लेगा, बट वो स्टॉप लॉस होगा हमारा कैलकुलेटेड, जितना हमारी पॉकेट अलाउ करती है हम उतना ही स्टॉप लॉस लेते हैं, उससे ज़्यादा नहीं, मतलब कि डर की कोई बात ही नहीं है। कोशिश करो इस तरह से रीडिंग्स करो, कोशिश करो वॉल्यूम्स को अपनी रीडिंग्स में इंक्लूड करो। अब हम लोग बढ़ेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर। अब प्रीवियस डे की इस ग्रीन वाली कैंडल के लो को हम एक सपोर्ट मान करके चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम का। लोअर टाइम फ्रेम पर तीन चीज़ें, सबसे पहला तो हम लोग यहाँ से अपना स्विंग्स मार्क करते हैं, लो हाई लो हाई, ये देखिए एक लो पॉइंट बना, एक हाई लो, एंड यहाँ से देखिए ब्रेकआउट हो गया। ये हमारा swing high swing low mark हो गया। स्मार्ट मनी के अंदर हम लोग बॉस और चौक मॉडल बोलते हैं, one two three A B C D patterns, चाहे आप जिस नाम से बोलो, ये सिंपली आपके लोअर लो या लोअर हाई हम लोग इसे बोलते हैं, या फिर लेग्स ड्रॉ कर देते हैं। नाम अलग अलग है, काम एक ही है और ड्रॉ करने का मेथड भी सेम है। यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल गया हमको, ये एक रेजिस्टेंस। अब देखिए प्रीवियस डे की सपोर्ट कैंडल के पास में प्राइस सपोर्ट फॉर्म कर रहा है। 915 की कैंडल का लो ब्रेक हुआ और स्विंग हाई स्विंग लो के अकॉर्डिंग मेरे पास रेजिस्टेंस आ गए। तीन चीज़ें हुई, प्रीवियस डे की सपोर्ट कैंडल के पास में प्राइस ने सपोर्ट लिया, 915 की कैंडल का लो ब्रेक किया, यहाँ पर लो वॉल्यूम के साथ में एक फेक ब्रेकआउट दिखाया। After that swing high swing lows के पास से प्राइस अपना रिजेक्ट होने लगा, एक रेंज में फंसा, पूरी रेंज के अंदर मार्केट ऐसे रुकी हुई है यहाँ पर। अब अगर इसको डाउन साइड की तरफ जाना तो हमने कहा ना हमें तो करना है बाई, बाई करना तो हम देख रहे हैं कि ये गिरना है तो उसको क्या करना होगा, तो इसे अपना सपोर्ट ब्रेक कर देना होगा नीचे की तरफ। ये जितनी देर हमें लग रही है ना एनालिसिस करने में, एक्चुअली इतना टाइम लगता नहीं है, ये समझाने में समय जाता है, जब हमें एक्सप्लेन करना पड़ता है तब समय जाता है, एनालिसिस करने में इतना समय नहीं जाएगा, 2-3 मिनट का काम होता है सिर्फ, तुरंत देख करके समझ में आ जाता है फटाक से एंट्री। अब यहाँ पर जैसे आप ये ब्लैक वाली कैंडल्स देख रहे हो ना, ये जो दो कैंडल्स देख रहे हो, अब हम सारी मार्किंग्स को रिमूव कर देते हैं। अब ये देखिए, ये जो दो कैंडल्स निकली, इसका हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पर अपनी एंट्री बिल्कुल एग्जैक्ट आप हाई देखोगे तो एक सौ सत्तर रुपये पचपन पैसे पर हमने अपनी एंट्री लगाई थी और करीब 15 पैसे ऊपर जाकर के हमारा एग्जीक्यूशन हुआ था। और जस्ट ब्लैक वाली कैंडल का लो हमारा स्टॉप लॉस पॉइंट था 168.75, एक रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस। तो ये अपनी ओवरऑल एनालिसिस थी।
आई होप कि समझ में आया होगा एक एक चीज़ जो हमने क्लियर की है पूरी तरह से। कोशिश कीजिए सेगमेंट्स फिक्स कीजिए, क्योंकि इस तरह के एनालिसिस अगर आप ऑप्शन या डेरिवेटिव्स को ट्रेड कर रहे हो तो इस तरह के एनालिसिस इम्पॉसिबल आपसे नहीं होगा, क्योंकि पूरे दिन आप होल्ड नहीं कर सकते। जैसे एक एक कैंडल को हम लोग मर्ज कर रहे हैं, वॉल्यूम्स को पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, उसके लिए बहुत इत्मीनान चाहिए। और ऑप्शंस में क्या, हर बड़ी मार्केट खुली, इधर ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, आपने एंट्री ले ली, अब वो ट्रेंड लाइन फेल हो गई, आपने फिर से रीड्रॉ कर दी अपनी ट्रेंड लाइन को। पिछली बार शायद गलत थी, अब की बार हमने सही ड्रॉ की, फिर से पता चला कि वो भी फेल हो गई, गलत हो गई। कोई नाइन फिफ्टीन के ब्रेकआउट पर ट्रेड ले रहा है, कोई डाउन पर ट्रेड ले रहा है, कोई रेंज ट्रेडिंग कर रहा है, अजीब अजीब तरह से डेरिवेटिव्स को ट्रेड करते हैं सब ऑप्शंस में, और करते लॉस ही हैं आखिरी में। तो अगर आप शुरुआत कर रहे हो ना, तो सबसे पहले ऐसे सेगमेंट को चूज़ करो जहाँ पर इत्मीनान के साथ में एक्चुअल प्राइस एक्शंस आप पढ़ पाओ, समझ पाओ, उन्हें सीख पाओ। एक बार इक्विटी में प्रॉफिटेबल होगे तो फिर आप डेरिवेटिव्स ट्रेड करो, आप दुनिया की कोई मार्केट ट्रेड करो। लेकिन अगर प्रॉफिटेबल नहीं हो और डेरिवेटिव्स में पहले ही कूद पड़े हो काम करने के लिए, तो आप बर्बाद ही हो जाना है फिर आपको, इतना मान करके चलना। अब हम लोग एक स्कैनर बनाएंगे। टिकर टेप की वेबसाइट पर जाना, वहाँ पर अपना अकाउंट बना लेना ताकि जो स्कैनर आप बनाओ वो सेफ हो। ये सेक्टर है, सेक्टर्स को हम बाकी आगे चीज़ को वैसा का वैसा ही रहेगा। हम लोगों का काम स्टार्ट होगा मार्केट कैप से। मिनिमम वन थाउजेंड करोड़ की कैप होनी चाहिए उसकी। इसको हम कर देंगे सेव। सेव करने के लिए आप सिंपली जो ऊपर आइकन देख रहे हो ये वाला, इस पर क्लिक कर देना, वो सेव हो जाएगा ऑटोमेटिक। नेक्स्ट आता है हम लोगों का क्लोज प्राइस। क्लोज प्राइस में हमें चाहिए हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर की क्लोजिंग। इसका मतलब है कि वही स्टॉक हमारे पास है जिसकी स्टॉक वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर, उससे कम कम नहीं लेंगे। इसके नीचे फिर पेनी STOCKS आते हैं, पेनी STOCKS को ट्रेड करना नहीं। इसके बाद हम लोग प्राइस एंड वॉल्यूम्स के कॉलम में आएंगे एंड यहाँ पर आने के बाद में वॉल्यूम का यूज़ करेंगे। वॉल्यूम्स की मिनिमम वॉल्यूम हमें चाहिए डेली टाइम फ्रेम पर एक लाख से ज़्यादा की वॉल्यूम्स ट्रेडेबल हो, तो कम से कम एक लाख से ज़्यादा हो और बाकी अपर में चाहे जितना भी चले जाए वो अपने फेवर में ही काम करेगा। ये एक स्कैनर हो गया अपना। अब इसको भी सेव कर देंगे ऊपर के टैग पर क्लिक करने के बाद में। एक फिल्टर अब हम लोग और इसके अंदर ऐड करेंगे। प्राइस एंड वॉल्यूम के कॉलम्स में ही आपको मिलेगा percentage away from fifteen weeks high. हमें चाहिए फिफ्टीन वीक हाई के पास में जो स्टॉक ट्रेडेबल हो। यहाँ पर परसेंटेज की वैल्यू को हम लोग कर देंगे फाइव एंड यहाँ पर आकर के कर देंगे फिफ्टीन, तो जिससे कि हमारे पास एक अच्छा एक वैल्यूएबल स्टॉक, स्टॉक आएगा जिसके के अंदर चांसेस रहेंगे वो स्टॉक आपको अच्छा मूव देगा। इन सारे फिल्टर्स को याद रखिएगा, या तो फिर आप वीडियो देखते देखते अपना फिल्टर बना लो। प्राइस एंड वॉल्यूम के कॉलम में एक बार फिर से आएंगे और one month return versus Nifty. इसका मतलब यह हो गया कि निफ्टी बेसिकली देखिए सिंपल लैंग्वेज में समझिए, निफ्टी अगर दस परसेंट चले तो वो स्टॉक भी हमारा करीब पंद्रह परसेंट या दस परसेंट से ज़्यादा ही चले। In a simple language complications हम पैदा कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल सिंपल लेकर के चलो आप। निफ्टी के बराबर ही निफ्टी से ज़्यादा ही वो स्टॉक मूव करे तो हम लोग क्या कर रहे हैं, मिनिमम फाइव की वैल्यू कर देंगे और यहाँ पर आकर के सेम फिफ्टीन की वैल्यू।
तो जिससे कि आपकी अगर निफ्टी मूव करा तो उस स्टॉक के अंदर भी चांसेस रहेंगे कि वो भी मूव करेगा, वो साइड में नहीं पड़ा रहेगा। ये हमारे जिस भी स्टॉक को हम स्विंग ट्रेड के लिए उठाएंगे ना, उसमें बहुत हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि वो स्टॉक अच्छा मूव। स्टॉक यूनिवर्स के इस कॉलम में देखिए निफ्टी 500 है, क्लिक कर दोगे तो आपके पास निफ्टी 500 क्या जाएंगे, निफ्टी 100 क्लिक करोगे तो निफ्टी 500 एंड निफ्टी 100 ये दोनों ही कॉलम्स के स्टॉक्स आपके पास रहेंगे। तो देखिए कितने सारे स्टॉक्स हैं, सिर्फ एक पर आप क्लिक कर दोगे तो सिर्फ निफ्टी 100 के स्टॉक बचेंगे क्योंकि वहीं पर आपका क्लिक है। इसको हटा दो तो फिर सारे स्टॉक्स आ जाएंगे, फिर आप निफ्टी 500 कर दोगे तो फिर सारे स्टॉक्स गायब, सिर्फ निफ्टी 500 के स्टॉक आ जाएंगे। तो इसको आप जिस भी सेगमेंट को ट्रेड करना चाहो, Nifty 50, Nifty 100, Nifty 500, mid cap 100, Nifty small cap 100 के, तो सारे स्टॉक्स आपके पास आएंगे। वापस अपने स्कैनर पर चलेंगे, इसको एक काम करते हैं ना, यहाँ से सारी चीज़ें फिर से क्लोज़ कर देते हैं और टिकर टेप को हम वापस से आपको ओपन करके दिखाते हैं। सिंपल से टिकर टेप की वेबसाइट पर आ जाना, सबसे पहला ही ऑप्शन आएगा आपका, सबसे पहला लिंक आएगा टिकर टेप डॉट इन। यहाँ पर देखिए W W W dot ticker tape dot in, click कर देना। सिंपली हमारा देखिए यहाँ पर अकाउंट बना हुआ है, नाम से है मेरे, Screener पर क्लिक कर देना। यहाँ पर देखिए अकाउंट, मोर, Screener, गोल्ड और ये पोर्टफोलियो आएगा, किसी से मतलब नहीं है, आप सिर्फ Screener पर आना और एक क्लिक कर देना। यहाँ पर देखिए जितने भी आपने स्कैनर्स अपने इस वेबसाइट के अंदर सेव करोगे, ज़्यादातर स्कैनर्स जो हम सेव करते हैं वो चार्टिंग पर सेव करते हैं। टिकर टेप के अंदर कुछ फैसिलिटीज़ ऐसी हैं जो कि चार्टिंग के अंदर नहीं है एंड हमें उन कुछ फैसिलिटीज़ का यूज़ करना था जो कि टिकर टेप में देता है, तो इस वजह से हमें टिकर टेप पर आना पड़ा। तो यहाँ पर देखिए S S volume swing trading के नाम से स्कैनर अपना सेव है। इसका लिंक अभी हमने कहा ना कि डिस्क्रिप्शन में हम शेयर कर देंगे, आप उसको देख लीजिएगा, उसको अपने पास सेव, इसको लोड कर लीजिए सिंपली। तो जो भी आपकी वैल्यू देखिए, close price, daily volumes, away from 50 weeks high and 1 month return versus Nifty return, ये सारी चीज़ें सेव कर लोगे आप। अब देखिए इतने सारे स्टॉक्स आपके पास आ गए। हम बहुत सिंपल लेकर के चलेंगे, स्टॉक यूनिवर्स पर क्लिक कर देना, हमें चाहिए निफ्टी 100 के स्टॉक। अब निफ्टी 100 के आपके पास स्टॉक्स आ गए। अब एक काम और करना है, इसमें percentage away from 52 week high, एक क्लिक कर देना है इसके ऊपर। यहाँ पर सबसे हाई जो स्टॉक होगा ना वो आपके पास आ जाएगा, जैसे अडानी ग्रीन एनर्जी, ये स्विंग के लिए। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ बहुत तो ध्यान देने वाली है, जो भी स्टॉक आएगा क्या सभी को हम स्विंग के लिए उठा लेंगे? नहीं, ऐसा नहीं करेंगे। हमारे पास, मेरे, मेरे पास एक स्टॉक की वॉच लिस्ट आ गई। अब हमें ये देखना होगा कि ये जो 8 स्टॉक्स मेरे पास निफ्टी 100 के आए हुए हैं, इनमें से कौन सा स्टॉक ट्रेडेबल है, किसी कौन से स्टॉक को हम स्विंग ट्रेड के लिए उठा करके ट्रेड लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि आपकी एनालिसिस की बारी अब है।
हमें क्या होगा, इससे फ़ायदा क्या हुआ ये सारा मैटर बनाने से? फ़ायदा हमें ये हो गया कि निफ्टी हंड्रेड के बाकी के सारे 92 स्टॉक फिल्टर हो गए, मेरे पास सिर्फ ये बचे आठ स्टॉक। अब इन आठ स्टॉक्स के ऊपर आपको अपनी एनालिसिस करनी होगी। हमें देखना है जो सबसे ऊपर स्टॉक आया मेरे पास वो अडानी ग्रीन एनर्जी है। आप इसको करो कॉपी, अडानी ग्रीन एनर्जी है। अब सारी मार्किंग्स हम इसकी रिमूव कर देते हैं। हमें ये देखना होगा, सबको हटा दीजिए। देखिए एनालिसिस के कई सारे वीडियोस हमने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं। आप एनालिसिस करने के लिए उन वीडियोस में बताई गई टेक्निक्स का यूज़ करो। हमें सिर्फ ये देखना होता है कि क्या कोई स्टॉक अभी जैसा हमने कहा, क्या वो अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर है या नहीं, क्या वो पॉइंट ऑफ एक्शन ट्रेडेबल है या नहीं। कोई स्टॉक में भी हो सकता है कि वो रेजिस्टेंस फेस कर रहा हो, अप साइड से कहीं से गिर करके डाउन साइड की तरफ आया और अभी ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है और यहाँ कहीं ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। सिर्फ रेजिस्टेंस फेस कर रहा है तो क्या इस वजह से हम इसको बाई कर लेंगे? हो सकता है वो इसी रेजिस्टेंस से नीचे की तरफ गिर जाए। ऐसा तो बहुत बार होता है ना कि स्टॉक ऊपर चला गया और इसके बाद में हम आपको अच्छी अच्छी ड्राइंग बना के दिखा दें कि देखिए ये तो रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, यहाँ से आप बाई कर लेते तो यहाँ से आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाता, आप एक ही रात में अमीर हो जाते। चल जाने के बाद जो स्टॉक्स की एनालिसिस की जाती है वो ऐसे ही तो की जाती है कि जब चल चुका है तो उसके ऊपर लाइन्स ड्रॉ कर दी, तरह तरह के इंडिकेटर लगा दिए और लगाने के बाद में देखो यहाँ से करते तो कितना अच्छा हो जाता है। ये नहीं, लाइव मार्केट में उसकी प्रैक्टिस करो। अब जैसे प्राइस किसी जगह पर अपने रेजिस्टेंस लेवल को फेस कर रहा है तो आप सिर्फ ये देखो, अगर स्टॉक को अप साइड की तरफ जाना है, अगर उसे अप साइड की तरफ जाना है तो प्राइस आपका सपोर्ट प्रोटेक्ट करता है और रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा। मतलब कि कैंडल्स के लोस उस वक्त के लिए सपोर्ट का काम करते हैं एंड हाइज रेजिस्टेंस के लिए। प्रीवियस जो स्विंग्स होते हैं वो वहाँ पर बहुत अच्छा एक रोल प्ले करते हैं रेजिस्टेंस के लिए। मतलब कैंडल्स पर वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग हमें रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस लेने पड़ेंगे। ये जो जितनी बातें हम आपको बोल रहे हैं सब टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड हैं। तो अभी हम कोई भी टेक्निकल एनालिसिस करना आपको नहीं सिखा रहे हैं, जस्ट हमने एक स्कैनर आपको दिया है, उस स्कैनर से आपके पास स्टॉक्स हो जाएंगे सिलेक्ट। और सिर्फ यही अपना काम है आज का, जो मेरा काम है कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टॉक्स को कैसे निकालें, उसके लिए हमने आपको एक स्कैनर दे दिया है। वैसे आप स्कैनर से आप स्टॉक निकाल लो, एनालिसिस उसकी कैसे करनी, क्या वो एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन पर है या नहीं, इसकी पूरी एनालिसिस आप करो। एनालिसिस करने के बाद में देखो कि क्या वो स्टॉक एक सही ट्रेडेबल पॉइंट पर है, एंट्री मिल रही है तो किसी भी बुलिश कैंडल के ब्रेकआउट पर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, अदरवाइज वेट करो। स्टॉक्स के चल जाने के बाद में कि अच्छा यहाँ से कर लेना चाहिए था, यहाँ से कर लेना चाहिए था, नहीं, बैक टेस्ट किसी काम का नहीं होता। लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो, लाइव मार्केट में उसकी एनालिसिस करो। तो अभी देखिए अडानी ग्रीन को हम लोग देखेंगे, इसके वॉल्यूम्स एंड प्राइस, ओके, यहाँ पर देखिए कुछ इनके रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस पॉइंट्स बन रहे हैं, जैसे कि ये वाले जो ब्लैक वाली कैंडल है, और अगर एग्जैक्ट हम स्विंग ले रहे हैं तो ये वाला, ये इस one thousand seven hundred fifty five, ये काफ़ी ऊपर से नीचे की तरफ गिर के आया है स्टॉक। ये देखिए इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा थी, करीब तीन हज़ार का स्टॉक था ये, नीचे की तरफ ये गिर के आया। बिल्कुल सही है, अडानी ग्रीन के अंदर हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसका ब्रेकआउट हो जाने देना, क्योंकि ये एक सही जगह पर भी है। सही जगह का मतलब कि देखिए प्राइस कितने अच्छे से यहाँ से सपोर्ट ले रहा था, इसी जगह से प्राइस ऊपर की तरफ गया, लेवल को ब्रेक करके सीधे नीचे की तरफ गया, lower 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 circuit लगते चले गए। कहाँ तक आ गया था ये, दो सौ तीन सौ रुपये की प्राइस तक आ गया था। और यहाँ से फिर से देखिए पंद्रह सौ पहुँच गया, सत्रह सौ। यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो ये और अच्छा मूव दिखाएगा। अडानी के स्टॉक्स मेरे ख्याल से ये बहुत ज़्यादा रिलेटेड हैं पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी के। अगर बीजेपी सेंटर में खड़ी हुई है, बीजेपी के जब तक इनके पास सपोर्ट है, ये स्टॉक नीचे नहीं आना है। इनकी वैल्यू आप देखोगे कि ऊपर की तरफ ही बढ़ेंगी। मे भी हो सकता है बीस परसेंट तीस परसेंट नीचे की तरफ गिर जाए, लेकिन अगर ये गिर रहा है, अडानी का कोई भी स्टॉक इतना नीचे की तरफ गिर रहा है, तो मेरे हिसाब से वो इन्वेस्ट करने की एक सही अपॉर्चुनिटी देता है। आप डाल सकते हो पैसा। जब हिडनबर्ग का इसके अंदर केस हुआ था उस वक्त की भी इसके अंदर इन्वेस्ट करने का बहुत है, लेकिन प्रेशर इतना ज़्यादा था, नेगेटिव न्यूज़ इतनी थी कि लोगों की हिम्मत नहीं हुई, लेकिन उस स्टॉक ने तुरंत अपने आप को रिकवर कर लिया। लगभग सारे स्टॉक्स को, अडानी पोर्ट देखिए, अडानी एंटरप्राइजेज हो गए, इन्होंने फटाक से अपने आप को रिकवर किया। फिलहाल ये सारी दूसरी बातें हैं। ओवरऑल देखा जाए तो अडानी ग्रीन जो अपने स्कैनर में भी आया है, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट का वेट करना और कुछ क्वांटिटी लेकर के इसको आप होल्ड कर सकते हो आगे की तरफ। इसके बाद में दूसरा स्टॉक उठाइए, जैसे देखिए विप्रो है, विप्रो को कॉपी कर लेते हैं अपने लेवल्स। ये देखिए विप्रो भी बहुत ठीक जगह पर है। यहाँ से ये आपका ये रेजिस्टेंस एरिया है, एक ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, यहाँ पर वॉल्यूम्स के भी ठीक ठाक कंफर्मेशन हैं, मतलब ये जो सपोर्ट पॉइंट है काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। यहाँ पर इस जगह पर भी देखिए वॉल्यूम्स के बहुत बहुत सही कंफर्मेशन है इस एक जगह पर, और अभी भी स्टॉक बिल्कुल उसी जगह पर है। स्लो बट एक ठीक ठाक मूव विप्रो के अंदर भी हम लोगों को देखने को मिल जाएगा लॉन्ग टर्म से। स्टॉक को सिलेक्ट कीजिए, उसके एनालिसिस कीजिए, एक सही जगह पर स्टॉक जैसे ही आपको दिख रहा है, कोई ब्रेकआउट दिख रहा है, कुछ क्वांटिटीज़ को होल्ड कर लो लॉन्ग टर्म के लिए। So thanks and I hope we will meet again.